फ्रेंड्स, तो आज के आर्टिकल को डिस्कस करते हैं। The Hindu का आर्टिकल है डिजास्टर्स डिसीजन। तो जो देखो, मेरा एक फंडा है, मेरा एक फंडा है कि चाहे रीडिंग कम करो लेकिन रीडिंग को इतने अच्छे से करो कि हर चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं सर grammar देखनी है, ये देखना है, वो देखना है। अरे कुछ नहीं देखना तुमने, वोकैब नहीं देखनी। वोकैब को सिर्फ लिखने की ज़रूरत नहीं है, वोकैब को सिर्फ जैसे मैं करवा रहा हूँ उसको बार बार सुनो। जितना ज़्यादा लिसनिंग होगी ना उतनी ज़्यादा यहाँ बैठेगी जाके चीज़, ठीक है। तो लिसनिंग भी करो उसकी। तो पढ़ते हैं आज के आर्टिकल को, डिजास्टर डिसीजन, क्या क्या इसके अंदर यूज़ हो रहा है, grammar कैसे यूज़ हो रही है, वो सब चीज़ें देखने की कोशिश करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिजास्टर्स डिसीजन के बारे में आपको बता देता हूँ। डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग रोक दी है यूएसए ने, ट्रंप जी ने। ट्रंप अंकल के बारे में मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि अंकल जी डिसीजन लेते हुए सोचते नहीं है, उनको बस जो मन में आ जाए वो करना है, उनको नहीं सोचना कि इससे क्या इंपैक्ट हो सकता है, क्या इंपैक्ट नहीं हो सकता। तो डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग रोक दी है। ऐसे टाइम पे जब पूरा वर्ल्ड एक पेंडेमिक की चपेट में है, पूरा वर्ल्ड इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन से लड़ने की कोशिश कर रहा है, ऐसे टाइम पे जब डब्ल्यू एच ओ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो सकती है, ऐसे टाइम पे दे जो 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 सबसे ज़्यादा डब्ल्यू एच ओ का जो फंडिंग आता है वो यूएसए से आता है, और उस फंडिंग को अगर रोक दिया जाएगा तो एक तरह से डब्ल्यू एच ओ का कहीं ना कहीं गला घोटने की कोशिश की गई है ट्रंप अंकल के द्वारा। तो ट्रंप अंकल ने क्या डिसीजन लिया है उसके बारे में ऑथर ने क्या लिखा है उस चीज़ को पढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। क्या लिख रहा है, एट अ टाइम, ऑथर लिख रहा है at a time when the World Health Organization has been seeking at least dollar six seven five million additional funding. कह रहा है ऐसे टाइम पे जब world health organisation W H O को extra six seven five million dollar की फंडिंग चाहिए for critical response efforts in countries most in need during the pandemic, US President Trump has done the unthinkable. कह रहा है ऐसे टाइम पे जब ज़्यादा ज़रूरत है उस टाइम पे ट्रंप जी ने ऐसा काम कर दिया है जो अनथिंकेबल है, जो उसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। और काम क्या किया है, halting funding to W H O while a review is conducted to assess its role in severely in severely mismanaging and covering up the spread of corona virus and for failing to adequately obtain, vet and share information in a timely and transparent fashion. देखो डब्ल्यू एच ओ के जो चीफ हैं उनके ऊपर ये ब्लेम लगाया जा रहा है कि उन्होंने जानबूझ के चाइना को कवर अप करने के लिए, चाइना को, चाइना की मार्केट में डिसग्रेस ना हो, चाइना को डिफेम ना हो, इसके लिए उन्होंने जानबूझ के कुछ ऐसी आ, मिस लीडिंग इंफॉर्मेशन लोगों को दी, जिससे कोविड नाइन्टीन जो है पूरे वर्ल्ड में पेंडेमिक बन के सामने सबके आ गया है और सबको पता है कि बहुत बुरे हालात हैं। हम लोग खुद इंडिया के अंदर पिछले काफ़ी दिनों से, आज सोलह सत-, अ, तेईस चौबीस दिन हो गए हैं और सोलह तारीख हो गई है आज, हम काफ़ी दिनों से लॉकडाउन में चल रहे हैं। तो उसी चीज़ पे लिख रहा है, क्या कह रहा है, While a review is conducted to assess its role in severely mismanaging and covering up the spread of coronavirus. कह रहा है हालांकि अभी इस पे रिव्यू होना बाकी है, रिव्यू होता रहेगा। अरे यार मतलब पहले प्रॉब्लम आई हुई है, घर में लड़ाई लड़ने लग जाओ, पहले बाहर वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करो, उसके बाद घर में लड़ाई लड़ लेंगे अपने आप। तो कह रहा है इन सीवियरली मिसमैनेजिंग, मतलब सीवियरली, सीवियरली माने सीरियसली मिसमैनेज किया, and covering up the spread of the corona virus and for failing. W H O के बारे में लिख रहे हैं कि शायद वो फेल हो गया किस चीज़ में, टू एडिक्वेटली ऑब्टेन, कि इसने इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली, एडिक्वेटली माने प्रॉपरली ऑब्टेन नहीं किया, फिर वेट नहीं किया, वेट माने इवेल्युएट नहीं किया, एंड शेयर नहीं किया information in a timely and transparent fashion. Timely और ट्रांसपेरेंट फैशन में ये चीज़ नहीं कर पाया। अभी ये, ये रिव्यू होना बाकी है, लेकिन उससे पहले ही ट्रंप अंकल, ट्रंप अंकल की आदत है जल्दबाजी में सारे डिसीजन ले लेते हैं। तो उसी सब चीज़ के बारे में ऑथर लिख रहा है। फिर आगे क्या लिख रहा है ऑथर, आगे लिख रहा है the decision comes a week after he first threatened to put funding on hold. कह रहा है द डिसीजन कम्स, कह रहे हैं ये जो डिसीजन है, ये डिसीजन आया है, कब आया है, a week after he threatened, जब उसने धमकी दी थी, एक हफ्ते पहले धमकी दी थी क्या, to put funding on hold. उसने कहा था भाई साहब मैं तो अपनी फंडिंग होल्ड कर दूंगा, मैं नहीं देने वाला फंडिंग। किसको, for the global health body, for the global health body मतलब डब्ल्यू एच ओ। कह रहा है at over, at over dollar five hundred million the U S is W H O's biggest contributor. कह रहा है इतना पाँच सौ मिलियन से भी ज़्यादा पैसा देता है, फंडिंग देता है यूएसए। किसको फंडिंग देता है, डब्ल्यू एच ओ को। तो ये डब्ल्यू एच ओ का बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर है। America is also the worst affected country, और एट प्रेजेंट मतलब ठीक है उसका कंट्रीब्यूटर तो है ही, लेकिन वर्स्ट अफेक्टेड कंट्री भी है इस टाइम पे। ओवर पॉइंट सिक्स मिलियन, छः लाख के अराउंड केसेस हैं वहाँ पे, एंड नियरली 26,000 डेथ्स। और लगभग नियरली माने नियरली यहाँ पे क्या यूज़ कर रहा है, अप्रोक्सीमेटली कितना यूज़ हो रहा है, और कह रहा है छब्बीस हज़ार के अराउंड डेथ्स हो चुकी हैं। यहाँ से एक बात सीख के चलो, देखो यहाँ पे भी लिख रहा है देखो ओवर, और यहाँ पे भी लिख रहा है ओवर। देखो जब भी ओवर और अबोव की बात आती है तो ओवर और अबोव में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो यहाँ से एक बात सीख के जाना, ओवर जो वर्ड होता है इसका मीनिंग यूज होता है मोर देन। ओवर जो वर्ड होता है इसका मीनिंग यूज होता है मोर देन।
और अबोव का मीनिंग यूज होता है हायर देन। तो जब भी नंबर्स की बात आती है ना कि इससे ज़्यादा नंबर, कि 200 से ज़्यादा लोग आए हुए हैं तो ओवर 200, जब भी मोर देन की बात आएगी वहां पे हमें ज़रूरत पड़ती है ओवर की, इस बात को हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है जी। फिर क्या लिख रहा है, but halting funding at a crucial time, but halting funding, यहाँ पे एक छोटा सा टास्क दे रहा हूँ आपको, मुझे आपसे इस होल्टिंग और फंडिंग दोनों का मुझे आपसे पार्ट ऑफ स्पीच चाहिए। Part of speech in the sense कि यहाँ पे ये सेंटेंस में halting V one plus I N G या तो जीरंड होता है या प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है यूजुअली। शायद ये बात आप सबको पता होगी, नहीं पता तो बेसिक्स ऑफ english grammar के वीडियोस देख लो, वहां से समझ में आ जाएगी। उसके बाद जिनको पता है या जिनको नहीं पता, वीडियोस देखने के बाद आप लोग मुझे बताओगे कि होल्टिंग और फंडिंग जो है ये जीरंड है या प्रेजेंट पार्टिसिपल है। Halting funding at a crucial time will not only impact the functioning of the global body but also hurt humanity. देखो कह रहा है, कह रहा है but halting funding at a crucial time, ऐसे क्रूशियल टाइम पे फंडिंग रोकना will not only, ध्यान से देखना, नॉट ओनली के बाद बट ऑल्सो का पेयर होता है, not only impact the functioning of the global body, कह रहा है सिर्फ डब्ल्यू एच ओ की फंक्शनिंग इससे इंपैक्ट नहीं होने वाली, बट ऑल्सो हर्ट ह्यूमैनिटी, इससे ह्यूमैनिटी भी हर्ट होगी। दूसरी बात देखना, नॉट ओनली और बट ऑल्सो जो होते हैं ये क्या करते हैं, पैरेललिज्म को फॉलो करते हैं। नॉट ओनली के बाद भी वर्ब आ रही है, नॉट ओनली के बाद भी क्या आ रही है, वर्ब आ रही है, बट ऑल्सो के बाद भी ध्यान से देखो तो वर्ब आ रही है, ठीक है जी। तो not only impact the functioning of the global body but also hurt humanity, कह रहा है सिर्फ डब्ल्यू एच ओ इंपैक्ट नहीं होगा बल्कि ह्यूमैनिटी भी इंपैक्ट होगी। उसके आगे क्या लिख रहा है, कह रहा है many low and middle income countries that look up to, that look up to W H O for guidance and advice and even for essentials such as testing kits and masks will be badly hit for no fault of theirs. For no fault of theirs. कह रहा है कि बहुत सारी जो लो एंड मिडल इनकम जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं, बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो जिनके पास अपना खुद का कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर, टेस्टिंग किट्स और ये सब चीज़ें कौन प्रोवाइड करेगा, डब्ल्यू एच ओ प्रोवाइड करेगा। लेकिन अगर डब्ल्यू एच ओ के पास पैसा ही नहीं होगा तो डब्ल्यू एच ओ कहाँ से प्रोवाइड कर देगा। तो वही लिख, many low and middle income countries that look up to W H O, जो डब्ल्यू एच ओ की तरफ देखती हैं किस चीज़ के लिए, फॉर गाइडेंस एंड एडवाइस। जो गाइडेंस और एडवाइस मांगती हैं उसको बहुत ऊंचा समझती हैं डब्ल्यू एच ओ को, and even for essential such as testing kits and mask will be badly hit, will be badly hit, बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होंगे for no fault of theirs, क्यों, और जबकि उनका इस चीज़ में कोई भी फॉल्ट नहीं है। कह रहे हैं with a little, with a little, एक होता है लिटल, एक होता है आ लिटल। लिटल का मतलब होता है ना के बराबर, नेग्लिजिबल, आ लिटल का मतलब होता है थोड़ा सा। तो कह रहे हैं with a little over 2 million cases, With a little over, फिर से ध्यान से देखना, ओवर क्यों ओवर? क्योंकि नंबर की बात हो रही है। With a little over 2 million cases and over 1,27,000 deaths globally, the pandemic has been unprecedented in scale. कह रहा है अगर इसका स्केल देखा जाए, इसका माप देखा जाए, पैमाना देखा जाए, मेजरमेंट की जाए, तो ये जो पेंडेमिक है ये 1,27,000 तो डेथ्स कर चुका है और 20 लाख से ज़्यादा लोग इससे इम्पैक्ट हो चुके हैं, इन्फेक्टेड हो चुके हैं। तो ऐसा आज तक कभी नहीं हुआ। ये चीज़ क्या है? अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब क्या होता है? जैसा पहले कभी ना हुआ हो, अनपैरेलल्ड, अनइक्वल्ड। ठीक है जी। फिर आगे क्या लिख रहा है? आगे लिख रहा है when solidarity and unmitigated support from every member state is necessary. कह रहे हैं ऐसे टाइम पे जिस टाइम पे हर मेंबर स्टेट से सॉलिडेरिटी और अनमिटिगेटेड मतलब कंप्लीट सपोर्ट, ऐसे टाइम पे जब कंप्लीट सपोर्ट की जरूरत है from every member state is necessary to is necessary to win the war against the virus. कह रहा है to win the war against the virus withholding funding will not be in the best interest of any country. कह रहे फंडिंग को विद होल्ड करना, विद होल्ड करना मतलब रोक देना। पहले लिखा था होल्डिंग फंडिंग, यहां लिख रहा है हॉल्टिंग फंडिंग, यहां लिख रहा है विद होल्डिंग फंडिंग। मेरा फिर से वही क्वेश्चन है, ये विद होल्डिंग और फंडिंग दोनों का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? जीरंड है या प्रेजेंट पार्टिसिपल है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। Will not be in the best interest of any country, the US included, भले ही वो यूएस क्यों ना हो। कह रहे भाई साहब ऐसे टाइम पे जब यूनिटी होनी चाहिए उस टाइम पे आप आपस में लड़के खड़े हो जाओगे तो भैया इस टाइम इससे तो नुकसान सबका होने वाला है, भले ही वो यूएस ही क्यों ना हो। फिर क्या लिख रहा है? फेलियर्स ड्यू टू ओवरसाइट और अदर रीजंस बाय WHO और member states can always be looked into but not in the midst of a pandemic. कह रहे फेलियर्स हो, फेलियर्स ड्यू टू ओवरसाइट और अदर रीजंस। ओवरसाइट माने क्या दे रहे हैं? मिस्टेक्स। कह रहे हैं फेलियर हुआ, भले ही वो मिस्टेक से हुआ, गलती से हुआ या किसी और रीजन से हो गया, due to other reasons by WHO और मेंबर स्टेट्स या किसी मेंबर स्टेट से हुआ, can always be looked into, उसको इन्वेस्टिगेट कर लेंगे, but not in the midst of a pandemic. लेकिन ऐसे टाइम पे जब पेंडेमिक आया हुआ है, ऐसे टाइम पे ये सब चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है। फिर कह रहा है कॉन्ट्रारी टू व्हाट, क्या लिख रहा है? Contrary to what Mister Trump claims, WHO can not independently investigate but can only rely on individual member states to share information. इस आर्टिकल के अंदर WHO का ऑथर कंप्लीटली सपोर्ट कर रहा है। ऑथर का मानना है कि WHO की कोई गलती नहीं है, गलती है तो चाइना की है। और ऑथर ये भी एक बात ऑथर ने बिल्कुल सही कही कि भाई चलो WHO की गलती थी या नहीं थी, सबसे बड़ी गलती तो चाइना की थी, तो आप चाइना को रिस्पॉन्सिबल ठहराओ ना, चाइना के लिए तो आप कुछ कर नहीं रहे, लेकिन आप डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग रोक के खड़े हो रहे हो, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं गलत है। कह रहे contrary to what Mister Trump claims, W H O can not independently investigate but can only rely on individual member states to share information. कह रहा है डब्ल्यू एच ओ खुद क्या करेगा, जब तक मेंबर स्टेट मतलब कि चाइना इंफॉर्मेशन नहीं देगा तो डब्ल्यू एच ओ कुछ भी नहीं कर सकता। कह रहा है there has not been one instance when it has been found covering up the epidemic in China. कह रहा है ऐसी कोई भी अभी तक हमें ऐसा कोई भी इंस्टांस, कोई भी ऐसे एग्जाम्पल नहीं मिला है कि चाइना की इस चीज़ को वो कवर अप कर रहा था, कवर अप कर रहा था मतलब कंसील कर रहा था, छुपा रहा था। Rather it has been continuously urging countries to aggressively test people exhibiting symptoms and trace, quarantine and test contacts to contain the spread. कह रहा है जबकि डब्ल्यू एच ओ तो बार बार सबको क्या कह रहा है, वो कह रहा है वो कह रहा है कंटिन्यूसली अर्जिंग, अर्ज माने एडवाइस दे रहा है कंट्रीज को to be aggressively test people, कि बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली, जो हमारे देश के अंदर नहीं हो रहा, खासकर इंडिया में टेस्टिंग तो उतनी ज़्यादा हो ही नहीं रही, अभी तो हमें पता ही नहीं कि हमारे देश में कितने केसेस हैं, क्योंकि चाइना में भी या अमेरिका में भी, इटली में भी, सब जगह एसिम्टोमेटिक केसेस देखने को मिले हैं। एसिम्टोमेटिक केसेस का मतलब कि बॉडी में कोविड नाइन्टीन डिजीज़ तो है लेकिन उसके कोई भी सिम्टम्स नज़र नहीं आए हैं। तो कह रहा है कि एग्रेसिवली टेस्ट करो पीपल को एग्जिबिटिंग सिम्टम्स, जिनमें से सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, एग्जिबिट माने शो करना, एंड ट्रेस, और ऐसे लोगों को ट्रेस करो, क्वारंटाइन करो, क्वारंटाइन माने आइसोलेट कर दो, and test contacts to contain the spread, और टेस्ट करो उनके कॉन्टैक्ट्स को भी, जिससे इस स्प्रेड को क्या किया जा सके, कंटेन किया जा सके, कंट्रोल किया जा सके। आगे लिख रहा है, कह रहा है इट रिपीटेडली, डब्ल्यू एच ओ के लिए लिख रहा है author, it repeatedly spoke of, spoke of माने बात करना, मेंशन करना, the window of opportunity and once warned that it is narrowing. कह रहा है ये तो हमेशा से यही कहता आया है, डब्ल्यू एच ओ तो बार बार यही कहता आया है कि अभी हमारे पास अपॉर्चुनिटी है लेकिन ये विंडो जो है ये नैरो होती जा रही है, मतलब कि हमारे हाथ से टाइम निकलता जा रहा है कि हम इसको कंटेन कर लें। Historically W has W H O has been against travel and trade restrictions against countries experiencing outbreaks and its position was no different when in January it declared COVID nineteen a public health emergency of international concern. Author कह रहा है कि भाई डब्ल्यू एच ओ की ये हिस्ट्री रही है, डब्ल्यू एच ओ कभी भी, मान लो किसी कंट्री में ऐसा हो गया जैसे चाइना में अभी हो गया, तो डब्ल्यू एच ओ कभी भी ये नहीं चाहता है कि किसी भी कंट्री के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएं, ट्रैवल को लेके, ट्रेड को लेके रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएं। तो इस केस में भी इसने कुछ ऐसा डिफरेंट नहीं किया, बल्कि जनवरी में ही इसने हमें डिक्लेयर कर दिया था, वार्न कर दिया था कि भैया ये जो पेंडेमिक है, ये जो बीमारी है, ये इंटरनेशनल कंसर्न की बीमारी है। क्या लिख रहा है देखो, दोबारा पढ़ो।
कह रहा है WHO has been against travel and trade restrictions against countries experiencing outbreaks, जहां पे ये बीमारी फैल रही है, and its position was no different. इस बार भी इसकी पोजीशन डिफरेंट नहीं थी। When in January it declared COVID-19 a public health emergency of international concern, but it did support. ध्यान से देखना क्या लिख रहा है, but it did support. अब देखो लिखने में डायरेक्ट लिख सकता था it supported, डायरेक्ट लिख सकता था it supported, लेकिन यहाँ पे लिख रहा है it did support. क्यों लिखा है did support? होता क्या है, do does did के साथ हम कोई भी सेंटेंस बनाते हैं पॉजिटिव, तो एक्चुअल में वहां पे सेंटेंस को हम एम्फेटिक बना रहे होते हैं। कह रहा है but it did support China's large scale mitigation measures to contain the virus spread. तो कह रहा है हालांकि इसने सपोर्ट किया, अब एम्फेटिकली कह रहा है ऑथर कि भाई इसने सपोर्ट किया किस चीज को, चाइना के जो लार्ज स्केल के मिटिगेशन मेजर्स थे, जो चाइना ने बहुत बड़े-बड़े मिटिगेशन माने इस बीमारी को ख़त्म करने के उन्होंने जो मेजर्स, जो स्टेप्स लिए to contain the virus spread, उसको डब्ल्यू एच ओ ने सपोर्ट किया है। मतलब ऑथर कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ का पक्ष ले रहा है कि भाई डब्ल्यू एच ओ ने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया है। फिर ऑथर लिख रहा है faulting W H O for imaginary failings can not help Mister Trump wash his hands of many administrative failures in containing the epidemic. कह रहा है faulting W H O, W H O की कमी निकालना, for imaginary failings, for imaginary failings मतलब ये अब इमेजिन कर रहा है कि यार देखो गलती होगी, बीमारी फैल गई, उसके बाद हम ये सोचते रहे कि भाई यार यूं हो जाता तो ऐसे हो जाता, ये हो जाता तो वो हो जाता, तो इन सब चीज़ों से काम नहीं चलता। अब जब गलती हो चुकी है उस टाइम पे ये नहीं होता कि कमी तेरी गलती मेरी गलती उसकी। सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि कैसे इस स्प्रेड को रोका जा सके जो पूरी दुनिया के लिए आज की डेट में खतरा बना हुआ है। पूरा का पूरा वर्ल्ड, पूरा का पूरा वर्ल्ड लॉकडाउन में अपने अपने घरों में दुबक के बैठा हुआ है, हमारी इंडस्ट्री सब चीज़ें बंद पड़ी हैं। तो इस टाइम पे हमारा टारगेट ये नहीं होना चाहिए कि कैसे इन चीज़ों को रोक, कैसे इन चीज़ों को, अ, दूसरों पे ब्लेम किया जाए, बल्कि इस टाइम पे टारगेट ये होना चाहिए कि कैसे इन चीज़ों को रोका जाए और हम उस चीज़ में क्या हेल्प कर सकते हैं। तो faulting W H O for imaginary failings can not help Mister Trump. अब ध्यान से देखना, can't help Mister Trump, help के बाद वी वन यूज कर रहा है, bare infinitive, wash his hands of many administrative failures. तो इससे वो उसके जो खुद के एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स हुए हैं, अभी तक भी यूएसए के अंदर कंप्लीट लॉकडाउन नहीं है, जबकि 6 लाख से ज़्यादा केसेस मिल चुके हैं। Yes, they are aggressively testing it, लेकिन एग्रेसिवली टेस्ट करने का मतलब ये तो नहीं है ना कि आप लॉकडाउन ना करो, आप मेजर्स ना लो। आप मेजर्स ले ही नहीं रहे उस चीज़ को लेके बिल्कुल भी। आप वहाँ पे अभी भी इलेक्शन, अरे इलेक्शंस को होल्ड कर लो या टाइम पे कुछ भी, चलो जो भी है वो उनकी कंट्री का है, लेकिन वो उस तरीके से मेजर्स नहीं ले रहे। और ट्रंप अंकल तो पता नहीं क्या सोच रहे हैं। तो कह रहे हैं ट्रंप को wash his hands of many administrative failures, तो वो इन चीज़ों से बाहर नहीं निकल सकता। In containing the epidemic he has been blaming everyone else for his shortcomings in dealing with COVID nineteen. वो क्या कर रहा है, सबको ब्लेम कर रहा है जो उसकी खुद की कमियां हैं in dealing with COVID nineteen. But moving beyond blaming and actually withholding W H O funding can have disastrous outcomes. कह रहे हैं लेकिन, लेकिन moving beyond blaming and actually withholding, एक तो पहले पहले तो सिर्फ ब्लेम ब्लेम कर रहा था, अब तो वो एक्चुअली उससे भी आगे बढ़ गया और डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग रोक रहा है। तो कह रहा है भाई साहब इसके तो डिजास्ट्रस आउटकम्स हो सकते हैं। उसके बाद क्या लिख रहा है, if indeed, if indeed he fervently, fervently माने विहिमेंटली, मतलब पूरे तरीके से, कंप्लीटली, इफ इंडीड, इंडीड माने इनफैक्ट वास्तव में वो बिलीव करता है that the US has been misled. अगर उसको ये लगता भी है कि भाई यूएसए को मिसलीड किया गया है, it is China that he must hold responsible for. तो भैया आप गलती बताओ चाइना की, फॉर ए डिलेड अलर्ट, कि भैया उसने अलर्ट ही डिलेड दिया। सबको पता है कि वहां पे एक डॉक्टर जिसने, जो कोई विसल ब्लोअर थे, जिन्होंने सबसे पहले इस चीज़ के बारे में बताने की कोशिश की, उनको ही टपका दिया। ठीक है, previously he praised both China and W H O, जबकि पिछली, इससे पहले कई बार आपको बताया ट्रंप अंकल का कोई भरोसा नहीं, रात को कुछ कह के सोएंगे, सुबह उठ के कुछ और कहते हैं, पता नहीं क्या सिस्टम है उनका, कोई मतलब नशा वशा करते हैं क्या पता नहीं। तो previously he praised both China and W H O, obviously the change in line is linked to a desperate bid to hide his own failures. Author कह रहा है ये जो चेंज इन लाइन है, ऑथर का व्यू है ये डायरेक्ट, ऑथर कह रहा है कि जो वो अपना मूव, अपनी पॉलिसी जो चेंज कर रहे हैं, चेंज इन लाइन माने पॉलिसी जो चेंज कर रहे हैं, is linked to a desperate bid. अब वो डेस्परेटली चाहते हैं, अटेम्प्ट कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं to hide his own failures, अपने ही फेलियर्स को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे टाइम पे ऑथर सिर्फ यही कहना चाह रहा है कि भैया डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग रोकने से, फंडिंग होल्ड करने से कुछ नहीं होने वाला, अपने फेलियर्स को छुपाने के लिए दूसरे के ऊपर गलतियां ना डालो। और इतना ही ऑथर का मैसेज था। मैं भी आप लोगों से यही मैसेज देना चाहता हूँ कि अपने अपने घरों के अंदर ही रहो। मैंने कई बारी मैंने मतलब देखा है लोग इधर उधर घूम रहे हैं, जैसे टीवी पे भी न्यूज़ में भी आता है, तो भैया अपने अपने घरों में बैठे रहो, क्या ज़रूरत है। और मैंने जो दो क्वेश्चन पूछे हैं उन दोनों क्वेश्चन का हॉल्टिंग फंडिंग हॉल्टिंग फंडिंग में हॉल्टिंग और फंडिंग का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है, मुझे कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताइएगा। अगले एपिसोड में मैं आपको इनका आंसर दूंगा। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा, शेयर भी कर ही दीजिएगा। Thank you friends.